रच्छा करे ने रच्षा करे हमारे सेंग मारे गए या कुछ बताओगी ने तिराज कालिका के प्रह से हमारा से सेनापती धुम्र लोचन जल कर भस्फम होगे और हमारी असूर सेना थीisa अरश्ट हो गई देत्ते राज हमारे भोस से जैनिक मारे गए और और हम अपने प्रान बचाकर बड़ी कठीनाई से यहां पहुंचे हैं देत्ते राज कौन है यह कालिका कहां से आई यह कालिका जिसने हमारे सेनापति भूमर लोचन को वस्म कर दिया कौन हो सकती है कालिका अवश ही यह सुंदरी कौशिकी की रक्षिका है कि जब से पहले हमें रक्षिका कालिका को हिस्समाप्त करना होगा है कि यही एक उपाई है कि निशुम कि वह सुंदरी असीम शक्ति की स्वामिनी प्रतीत होती है हमें अत्यन सावधानी से युद्व में उस पर विजय प्राप्त कर उसे यहां स्वर्ग लोग में लाना होगा देतिराज इस समय आपको युद्व भूवी में नहीं जाना चाहिए दूम्र लोचन अपनी असावधानीों के कारण ही युद्व में मारा गया इस समय तो आपको किसी चतुर, सचे, सावधान असुरवीर को भेजें ताकि वो अपनी चतुराई से कौश्की को समझा कर यहां ला सके देतिराज उस सुंदरी से हम एक बार मिल चुके हैं मिलने से हम उसके सुभाव से परिजित भी हो चुके हैं इसलिए एक बार फिर हमें उसके पास जाने का उसर दे देते राज हमें विश्वास है कि हम उसे यहां लाने में अवश्य सफल होंगे निशुम मेरा विचार है हमें इन दोनों को ही भेजना चाहिए हां भया शुम मैं भी ऐसा ही सोच रहा हूं चंड मुंड तुम दोनों असुर सेना के साथ उस और प्रस्थान करो किन्तु सावधान विजय होकर लौटना ऐसा ही होगा देते राज कर देते कर देते कर देते कर देते कर देते कर देते मैं ऑम काव जो प्राणी समझते हैं कि भौतिक सुख सुविधाएं प्राप्त कर लेना ही जीवन का परम और अंतिम लक्ष है वे यदि अतीत पर द्रिश्टी डाले तो उन्हें ज्यात होगा कि भौतिक सुखों से आज तक कोई प्राणी सुखी नहीं गवाले मैं तो जीवन में बगबग पर इस सत्य के साथ साकार हूँ मैं ओंकार हूँ हवन करते हुए शुक्राचा दे हैं आकाश में उड़ते हुए सुख्रीव को समझाने का प्रयत्म करते हैं कि शुम्भ निशुम्भ के लिए देवी कोशिकी के पास जाना विनाशकारी हुआ किन्तो शुम्भ निशुम्भ के भैसे भैभीत सुख्रीव महाले जा पहुचता है और चमतकारी कोशिकी महल को देखकर चकित होता है पधार ये असुर सिनापती धुंगलो चन्द आप मुझे जानती है सुंदुरी आप जैसे महान असुर को भला कौन नहीं जानता मुझे तो आश्चर इस बात का हो रहा है कि आप यहां शुम्भ निशुम के दूद बनकर क्यों आए हैं आपके प्रश्न का अभी प्राई क्या है सुंदुरी यही कि आप स्वयम इतने बलशाली है कि शुम्भ निशुम भी आपके तास बनकर रह सकते हैं किन्तु है अलोकिक सुंदुरी मैं इस समय स्वर्ग विजेता शुम्भ निशुम का दूद बनकर आपको स्वर्ग ले जाने के लिए आया हूं मैंने तो दूद से कहा था कि मैं युद्ध चाहती हूं और ये संदेश भी दिया था कि जो मुझे युद्ध में पराजित करेगा मैं उसी के साथ विबाह करूंगी फिर उन्होंने तुम्हें क्यों भेजा है सुन्दरी मैं तुझे बन पूरक उठाकर देजाने के लिए आया हूं उन्पर विजय पाने के लिए युद्ध की अवशकता ही नहीं है कि अब दूर्श्ट भूम लोचन यदि तु जीवित रहना चाहता है तो अपने स्वामियों शुम्ब निशुम्ब को युद्ध के लिए भेज युद्ध जाए भूमृलोचन यदि जतनबा कालिका के हाथों मरना नहीं चाहता है तो तुरंट लोट जाब। है! कुट्री कोशी की? अब अपने महाले में जाकर विश्राम करो। धुम्र लोचन के अंत के साथ असुरों की ओर से नया युद्ध प्रारंब होगा। आवशक्ता पढ़ने पर मैं तुरंट तुम्हारी रक्षा के लिए आ पहुचूंगी। ओना महाय ओना महाय। झाली झाली! झाल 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 कि क्या बात है नंदी माता पार्वती के अचानक अद्रिश्य होने से हम सभी लोग चिंतित हैं भोले नात रिपा करके हमें बताएं कि माता पार्वती कहां है आपकी प्रसन्ता मेरी लिए वर्दान के समान है स्वामी अब मैं इस करता विकार निस्संकोच होकर पालन करूंगी कालिका यह कालिका का कौन सा रूप है माता यह रहस्य को जानने के लिए तुम सभी को प्रतीक्षा करने हो समय रहस्य संपून रहस्य तुम्हें ग्यात हो जाएगा भक्रेटिराश Our कि हमारे सैनिक मारे गए दैते राज चिला तेही रहो गए यहां कुछ बताओगे भी डैति राज कालिका के प्रहार परह अब आपटी धुम्र defenseman हो गए। और हमारी असुर सेना वेश्ट ब्रष्ट हो गई देत्ते राज हमारे भोष से सैनिक मारे गए और और हम अपने प्रान बचाकर बड़ी कठीनाई से यहां पहुंचे हैं देत्ते राज कौन है ये कालिका कहां से आई ये कालिका जिसने हमारे सेना अपति भूमर लोचन को वस्म कर दिया कौन हो सकती है कालिका अवश ही ये सुंदरी कौशिकी की रक्षिका है जब से पहले हमें रक्षिका कालिका को हिस्समाप्त करना होगा यही एक उपाई है निशुम वो सुंद्री असीम शक्ति की स्वामिनी प्रतीत होती है हमें अत्यन सावधानी से युद्व में उस पर विजय प्राप्त कर उसे यहां स्वर्ग लोग में लाना होगा देतिराज इस समय आपको युद्व भूवी में नहीं जाना चाहिए दूम्र लोचन अपनी असावधानीों के कारण ही युद्व में मारा गया इस समय तो आपको किसी चतुर, सचे, सावधान असुरवीर को भेजें ताकि वो अपनी चतुराई से कौश्की को समझा कर यहां ला सके देतिराज उस सुन्दरी से हम एक बार मिल चुके हैं मिलने से हम उसके सुभाव से परिजित भी हो चुके हैं इसलिए एक बार फिर हमें उसके पास जाने का उसर दे देते राज हमें विश्वास है कि हम उसे यहां लाने में अवश्य सफल होंगे निशुम मेरा विचार है हमें इन दोनों को ही भेजना चाहिए हां भया शुम मैं भी ऐसा ही सोच रहा हूं चंड मुंड तुम दोनों असुर सेना के साथ उस और प्रस्थान करो कें तु सावधान विजय होकर लोटना ऐसा ही होगा देते राज जर्गाधी पती महाबली देट राज शुम निशुम की जैशुम निशुम ने पहले द्रूम लोचन को बेजा देवी कौशिकी के पास और उसे मरवा दिया और अब मरने की बारी है चंड मुंड की क्या कारण है कि शुम निशुम अपनी असुर सेना को भेज रहे हैं युद्ध करने स्वयम नहीं आते वो देवी कौशिकी की शक्ति से परिचित होकर भैभीत हैं कि कहीं उनके हाथों वो मरे न जाए ना राए ना राए देवराज एवण देवगंड आप सब यही विचार कर रहे हैं कि शुम निशुम स्वयम युद्धकरने क्यों नहीं जाते कहीं देवी कौशिकी के हाथों मृत्य को प्राप्थ होने के भाए से तो नहीं जातेone यही विचार मेरे अथवा अन्य किसी के भी मन में आ सकता है देवराज कैसा विचार देवर्शी यही कि आप स्वयम इन दुष्ट असुरों पर अपनी शक्ति का प्रयोग करके इने समाप क्यों नहीं करते। देवर्शी इस बार स्वर्ख से निकलते ही हमारी सारी शक्ति अपना चमतकार खोच चुकी। इसके अतरिक देवगुरु ब्रहस्पती ने भी हमें परामश दिया है कि हम अपनी बची कुछी दिवर्शक्ति का प्रयोग करके उसे व्यर्थना करें। कारण की इन दुष्ट असुरों का संघार तो देवी कौशी की हातों ही होगा। नारायन, नारायन। देवी कौशी की के विशे में देवगुरु ने जो कुछ कहा वो अक्षरक्षय सत्य है। परमपिता ब्रह्मा जी ने स्वयम मुझसे यही कह था कि शुम निशुम को दिये गए वर्दान में ही इन असुरों के विनाष्टे बीच छुपे हुए। देथ सेनापती चेंड मुंड की नारायन, नारायन। स्वर्गाधि पती महाबली देथ राज शुम निशुम की शे। स्वर्गाधि पती महाबली देथ राज शुम निशुम की शे। देथ सेनापती चेंड मुंड की शे। अरे नारत तुम ही हो यह तो सारा जगत जानता है कि मैं मैं हूं। कुछा यह प्टी बात शुम नारत चण कही रहाया कि तुम ही हो जो देवताओं को हमारे स्वामियों के विरुत बढ़ते हो। तुम देवताओं की मित्र और असूरूं के शत्रु हो। होता है कोई किसी का मित्र तो कोई किसी का शत्रू होता है जैसे आप बुद्धी के शत्रू और दुष्टता के मित्र होता है क्या कहां मैंने कहां कि हे वी रसूर क्या जगत में ऐसा भी कोई निर्बुद्धी प्राणी है जो देवताओं का शत्रू और असुरों का मित्र होना चाहेगा और यदि जैसे एफ नहीं कहा उनकी बुद्धी में मेरी बाते आवश्य आजाती होगी नहीं केवल भोलता ही नहीं खोलता भी हूं क्या कोड़ते हो रहसे और समय यह रहसे खोल रहा हूं कि तुम दोनों का सर्वनाष समीथ है नहीं जटकार से सत्य को नहीं दबाया जा सकता चंड तो जाओ तुरंक जाकर पातालोक में छिप जाओ क्या कहां नारायन नारायन अरे दुष्टों निर्वद्धियों तुम्हारे इत्की बात करता हूं तो भी तुम्हें क्रुवदाता है नारायन नारायन मैंने तो केवल तुम्हें सावधान किया है कि जिस और तुम जा रहे हो उस और साक्षा जगत माता जगत जननी जगदंबे आदी शक्ति विराजित हैं वे सत्पुर्शों की रक्षा और असुरों का विनाश करती हैं उनकी पुत्री देवी कौशी की भी इनी गुणों से अब मेरी बात वो धीमानों के समझ में आती है ना तुम कैसे समझभाओगे नाराय नाराय और विधी के विधान के आगे तुम क्या करोगे और मैं भी क्या करूँ अब आगे बढ़ो और परिनाम बुश्कों नाराय नाराय जर्गाधिपती महाबली डेटराज शुम निशुम जी जर्गाधिपती महाबली डेटराज निशुम निशुम जी जे कुली काशिकी इस बार उन दुष्टों ने चंट मुंद को बेजा है मैं चामुंदा का रूप धारन करके उनका वद करूंगी तुम निश्चिंत रहो माता मैं तो तुम्हारी लीला के आधीन हूं नारायन नारायन देवी के दोनों पावन रुपों को नारत का कोटी-कोटी प्रनाम धन्य हुआ मैं एक ही रूप को दो स्थिती में देखकर मैं धन्य हुआ नारत तुम यहां किसकी आज्या से आये हो नारायन नारायन माता बालक को अपनी माता से मिलने के लिए किसी की आज्या के आवश्यक्ता होती ही नहीं वाग पटू हो तुम्हारे सम्मुख प्रिष्णी जन्म ले उससे पूर्वी उत्तर तुम्हारी वानी में जन्म ले लेता है अब प्रिष्ण यह है कि आग्या के आवश्यक्ता नहीं किन्तो आये क्यों हो दर्शन मात्र दर्शन मन में एक प्रबल इच्छा थी कि आप दो युद्ध भूमी में भी पुर्ण हो सकती थích व अरो उनके पूरन होने के पस्चेश जीवन और जीवन की शांतीन कि दोनों नारायन नारायन समाप्त हो जाते हैं मैं अपनी कामनाई युद्ध भूमी में पुरुण होने के पक्ष में कदापी नहीं हूँ असुर सेनापती महाबली जंड मुंद की जह माता आप इन असुरू को यम लोग पहुचाएं मैं चलता हूँ मुझे आग्या दें आइम रीम क्लीम असुर सेनापती महाबली जंड मुंद की जह ताव थां गुष्ट जंड मुंद तुम्हारा प्रवेश काउश की महले में अब कदापी नहीं होगा तुम दोनों यदी अपनी रक्षा चाहते हो तो पाता लोग लोट जाओ अन्य था मुझसे युद्ध करो ना है हम बल पूर्वक सुन्दरी कौश्की को स्वर्ग लोग ले जाकर ही रहेंगे स्वर्ग विजयता शुम्ब निशुम्ब की यही आग्या है चंड मुंड तुम दोनों को समाप्त करने के लिए ही मैंने चामुंडा का रूप धारन किया है हम पादाल के महावीर युदा है कर दोनों किया है यह शुम्ट काउशिकी मैंने इन दोनों दुष्ट असरों को संग्राम रूपी यग्य में बली देने के लिए बांध दिया है माता आपने चामुंडा रुप धारण कर लिया है अब आप ही अपने हाथों से इनका अंत करें महादेवी महाशक्ति माता चामुंडा की जै महादेवी महाशक्ति माता चामुंडा की जै जै पहते राज चंड मुंड भी उस सुंद्री के हाथों मारे गए अब तो आपको उसे प्राप करने का विचार त्याग देना चाहिए अन्यथा असुर जाती का सर्वनाश हुए बिना नहीं रहेगा असुर जाती के सर्वनाश की भविश्यवानी करने वाले असुर द्रोही तेरा ही प्रामश मांकर हम धुम्र लोचंड तथा चंड मुंड जैसे असुर वीरों से हाथ धो बैटे हैं असुर्जाति के सर्वनाश से पहले तो हमारे हाथों तेरा सर्वनाश होगा दैतराज अब तो ये निश्चिती हो गया है कि ब्रह्मदेव का वर्दान ही तुम दोनों के सर्वनाश का कारण होगा अब तुम्हें उस देवी से कोई नहीं बचा सकता दैतराज दैतराज अंगर थो गया महाबली दैतराज जो नहीं होना था वहीं हो गया दैतराज जिस विश्या के लिए सोचा मी नहीं था देतराज वही हो गया वही हो गया बंद करो ये प्रलाप और जो हुआ है वो कहो चंड मुंड दोनों मारे गई देतराज चामुंडा के हाथों मारे गए पहले कालिका और अब चामुंडा काउन है वो कालिका और ये चामुंडा रहस और भी गहरा होता जा रहा है हाँ लगता है सुंद्री कौश्की की रक्षा के लिए कालिका ही चामुंडा बनकर प्रकट हुई है वो कुछ भी बने कुछ भी बनकर प्रकट हो उसे समाब तो करना ही होगा इसके लिए आपको अपने चमतकारी साथ ही रक्त बीश का आवान करना होगा हाँ, रक्त बीश हमारे आवान पर तुरंट पाताल लोग से बाहर निकल कर प्रकट होगा और वो कालिका वचामुंडा को समाथ करने में हमारी सहायता करेगा कालिका के समाथ होते ही सुन्दरी कौशी की आपको प्राप्त हो जाएगी ये तो तुमने बुद्धी और ग्यान की बात कह दी निशुम सेलो हम दोनों मिलकर उसे पुकारते हैं असुश रोमनी चमतकारी रक्त बीश हम तुम्हारा आवान करते हैं रक्त बीश को बीश रहारान को याइन रक्ति है को वहार जा आई को वहार 시간이 ऐ खाल करे जसा führen करें च तुमने बीश कहारे में प्राइवारा कि भान से काल मैं शक्त भीज हूँ स्वर्गा अधिपदी असो सम्रा दैतराज शुम्ब शुम्ब की रक्त भीज तुम्हारे आगमन से हम प्रसंद हुए दैतराज मेरा आवहन क्यों किया रक्त बीज मेरीन रहीं कौशिदी को हमने प्रक की सांवाग्की बनाने का प्रण किया हे और प्रण की पूर्ण। हमके-ड Richardson चामुंदा वाधה बना रहेiau हुई है रख बीज को तुम तुरणत जाकर चामुंदा और आपने रहेंगे, असुर सम्राठ, शुम्ब निशुम्ब, आपकी आज्या मान कर, आपका फ्रण पूरा करना मेरा परम कर्तम पे है, मैं अपना कर्तम पे अवश्य पूरा करूँगा, अपना कर, अपना कर, शुम्ब निशुम्ब निशुम्ब अब भी, स्वयम देवी कौशी की के पास आने का सहास नहीं कर रहे, किन्तु इस राक्षस की भहेंकरता को देखकर लगता है, कि ये महाशक्तिशाली राक्षस, कौशी की महल में कुछ ना कुछ उत्पात अवश्य मचाएगी, क्या हुआ, देवी, ये शंग को तो दिन सुन रहे है न स्वामी, ये कौशी की का आभान है मेरे लिए, क्या हुआ, देखकर लिए, क्या है, क्या है, देखकर लिए, ये शंग को तो देखकर लिए, क्या हुआ है इजए, क्या हुआ तो दुए है क्या हुआ है हुआ है कि अधिए आधिए आधिए अधिए है आधिए अधिएए संदरी मैं यहां तुम से युद्ध करने नहीं आया हूं मैं तो तुहें आदर पूर्वक स्वर्ग लोग ले जाने के लिए आया हूँ महावली शुम्भ निशुम्भ त्रिलोग विजेता है तुम उनके हदेश सिम्हासन पर विराजमान होकर त्रिलोग सामरग्गी बन जाओगी और जगत के सर्वत तम सुकों को भोगोगी आओ मेरे साथ आओ स्वर्ग लोग चलो मेरे साथ मेरी निश़्ी आओ से लिए साथ मेरी जाने के सामरे साथ मेरी आओने के सामर एल ये होकर तुम्भ लोगोगी बनने के सामरे आओ मेरे सा स्वर्गू कि पुलाउמी पुलाई न 네 पुलाउ कि अह देट आरी तेट जंपती सभी हुआ हुआ पुलाउ़ नाँ कि रुब खुझ अवे जी पुलाई हुआ हुआ हुआ, अँख पलिया नाँ देटartz टेट pec्ती अजग हुआ हुआ 챌ững पर अचery हоля तेन ओग जब तक रख्ट पीज के रख्ट की एक फूम दिशेश है जब तक रख्ट पीज को कोई समात नहीं कर सकता जब वैंक है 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 कि बाताल लोक का सर्व शक्तिशालिय सूर्व रक्त भीज मारा गया भाईया शुम अब तो सवय मुझे ही युद्ध भूमी में जाना होगा तुम जाओगे हां मेरी वर्दानी शक्ति को कोई चिरोती नहीं दे सकता मैं कालिक्य का संगहार करके सुन्द्री कोश्टी की को लाकर आपके चल्णों में डाल दूँगा असुर्द नहीं तैयार हो आग्ये बढ़ो पाशक निशाली के देटराज